Welcome to साथियों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज है 23 FEBRUARY 2022 और 23 FEBRUARY 2022 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो Current affairs के क्वेश्चन बनते हैं तो आज उनका डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो सभी विद्यार्थियों को गुड मॉर्निंग, राधे कृष्णा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें और इसके पास लगे Bell icon का घंटा दबा लें, जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और वीडियो लाइक शेयर कर देना और पीडीएफ आपको इसकी टेलीग्राम पर PRATAP CLASSES सर्च करके वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम का लिंक है, वहां जाकर भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो डेली हमारी 9 बजे आपको क्विज मिलती है इसी वीडियो की। तो पहले आप वीडियो पूरा देखे करो और उसके बाद में आपको क्या है शाम को 9 बजे इसकी पीडीएफ ये क्विज है मिलती है और क्विज मिलने के बाद आपको इसकी पीडीएफ है उपलब्ध होती है। तो आइए हम बात करते हैं आज पहले क्वेश्चन की, बड़ा ही शानदार। हाल ही में बीजिंग में शीतकालीन ओलंपिक 2022 में शीर्ष पर कौन सा देश रहा है? तो अभी बीजिंग में जो शीतकालीन ओलंपिक चल रहे थे उनका समापन समारोह है, कल मैंने आपको बताया था, तो इनका समापन समारोह हो चुका है। और अभी तो क्या है इसमें शीर्ष पर कौन सा देश रहा, तो वो रहा था नॉर्वे। कई बार नॉर्वे देश है जो बीजिंग में शीतकालीन ओलंपिक 2022 में नॉर्वे देश है जो टॉप पे रहा है। और 2 नंबर पे मैं बात करूं तो कौन सा है, तो 2 नंबर पे है जर्मनी और 3 नंबर पे है चीन। कौन सा है 3 नंबर पे? तीसरे नंबर पे है चीन और जर्मनी है 2 पे और टॉप पे रहा है नॉर्वे। अभी शीतकालीन ओलंपिक मेज़बानी किया है जिसमें क्या है चाइना ने की थी और अभी उनका समापन समारोह है हो चुका है। अब मुख्य तथ्य देखो, नॉर्वे लगातार दूसरे शीतकालीन ओलंपिक के लिए पदक तालिका में शीर्ष पर है। कौन सा है? नॉर्वे, जिसमें कुल 37 पदक हैं, जिसमें 16 स्वर्ण शामिल है। इसमें कितने स्वर्ण जीते हैं? 16 स्वर्ण पदक इसने जीते हैं। बीजिंग चीन 2022 शीतकालीन ओलंपिक 4 से 20 फरवरी 2022 तक आयोजित किया गया था। कब से? 4 फरवरी से लेकर 20 फरवरी तक इसका आयोजन किया गया। और खेल में भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व पुरुष अल्पाइन स्कीयर आरिफ खान ने किया था। किसमें? जो भारतीय टीम थी ना उसका प्रतिनिधित्व किसने किया, तो वो किया था अल्पाइन स्कीयर आरिफ खान ने इसका जो है प्रतिनिधित्व किया था। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में भारतीय रेलवे किस राज्य में देश का पहला केबल रेलवे ब्रिज बना रहा है? तो अभी भारतीय रेलवे है जो सबसे ऊंचा बना रहा है, देश का पहला केबल रेलवे ब्रिज बना रहा है, तो वो कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में बना रहा है। कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में। मुख्य तथ्य देखो, भारतीय रेलवे ने जम्मू कश्मीर के रियासी जिले में अंजी नदी पर, कौन सी अंजी नदी पर देश के पहले केबल से बने पुल का निर्माण कर रहा है और निर्माणाधीन अंजी यानी कि खंड पुल उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक परियोजना का एक हिस्सा है और अभी निर्माणाधीन है और अभी चल रहा है। जम्मू कश्मीर में सबसे बड़े रेलवे केबल से बने इस पुल का निर्माण हो रहा है। इस पुल नदी के तल से 331 मीटर की ऊंचाई पर यह खड़ा होगा और पेरिस में एफिल टावर से भी ऊंचा होगा। पेरिस में जो एफिल टावर है उससे भी ऊंचा ये पुल है बन बन रहा है। कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में, और भारतीय रेलवे है जो वो बना रहा है। तो वर्तमान में हमारे रेल मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस राज्य की मंडी में पहला जैव विविधता पार्क मिला है? किस राज्य की मंडी में पहला जैव विविधता पार्क मिला है? ये मिला है हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पे मिला है? हिमाचल प्रदेश राज्य में। मुख्य तथ्य देखो, हिमाचल प्रदेश को लुप्त प्राय हिमालय हिमालयी जड़ी बूटियों के संरक्षण में अपना योगदान देने वाला पहला जैव विविधता पार्क है मिला है और जड़ी बूटियों के संरक्षण में अपना योगदान देने वाला हिमाचल प्रदेश में जैव विविधता पार्क मिला है। यह पार्क मंडी की बुलाह घाटी में बनने के लिए तैयार है और हिमाचल प्रदेश के वन विभाग द्वारा राष्ट्रीय हिमालय अध्ययन मिशन के तहत जैव विविधता पार्क की स्थापना की गई है। अब हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? राजेंद्र अर्लेंकर। और वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है हिमाचल प्रदेश के? तो वो है जयराम ठाकुर है। जयराम ठाकुर हैं हिमाचल प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में Airthings master rapid online chess tournament का खिताब किसने जीता है? बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है कि Airthings master rapid online chess tournament का खिताब किसने जीता है? वो जीता है प्रज्ञानंदा ने। किसने जीता है? प्रज्ञानंदा ने जीता है। इसने हराया है विश्व के सबसे नंबर वन थे कौन? मैग्नस कार्लसन ने। ये है कि चेस में बहुत टॉप पे चलते थे, लेकिन इनको क्या है, प्रज्ञानंदा ने क्या इनको हरा दिया है। किसको? मैग्नस कार्लसन ने। और Airthings master rapid online ये चेस टूर्नामेंट था जिसमें खिताब जीत लिया है प्रज्ञानंदा ने। मुख्य तथ्य देखो, भारत के 16 वर्षीय सबसे कम उम्र के थे ये। भारत के 16 वर्षीय ग्रैंड मास्टर आर प्रज्ञानंद ने Airthings master rapid online chess tournament के आठवें दौर में विश्व नंबर वन खिलाड़ी नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन को हराया है। ये नॉर्वे के थे, टॉप नंबर पे वन चल रहे थे, लेकिन इनको हरा दिया है। कौन? सबसे कम उम्र के थे, 16 वर्षीय ग्रैंड मास्टर का खिताब हासिल करने वाले अब तक के पांचवें सबसे कम उम्र के खिलाड़ी हैं। तो कौन है? प्रज्ञानंदा, जो पांचवें सबसे बड़े कम उम्र के खिलाड़ी हैं।
अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में भारत की पहली जैव सुरक्षा स्तर थ्री मोबाइल प्रयोगशाला का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो भारत की पहली जैव सुरक्षा स्तर थ्री मोबाइल प्रयोगशाला का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? ये किया गया है महाराष्ट्र राज्य में। किस राज्य में? महाराष्ट्र राज्य में। मुख्य तथ्य देखो, केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण राज्य मंत्री कौन है? भारती प्रवीण पवार ने नासिक महाराष्ट्र में भारत की पहली जैव सुरक्षा स्तर थ्री नियंत्रण मोबाइल प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है। और यह नई लॉन्च की गई लैब क्या है, देश के दूरदराज और जंगली इलाकों तक पहुंचने में बनाने में सक्षम होगी, क्योंकि दूरदराज दूर जो क्षेत्र है उसमें क्या है और जंगली इलाकों तक ये पहुंचने वाली सक्षम होगी। और अभी इसका जो प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है, जो कल्याण मंत्री है महाराष्ट्र के, उन्होंने क्या है अभी इस पहली जैव सुरक्षा तीन मोबाइल का प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में भारत और किस देश के बीच पूर्वी ब्रिज चतुर्थ वायु अभ्यास का आयोजन होगा? तो यह होगा भारत और है ओमान के बीच। किसके बीच होगा? भारत और ओमान के बीच अभी चल रहे हैं। और ये कौन सा है? पूर्वी ब्रिज चतुर्थ वायु अभ्यास का आयोजन हो रहा है भारत और है ओमान के बीच। मुख्य तथ्य देखो, भारतीय वायुसेना और royal air force force of Oman ने राजस्थान में वायु स्टेशन जोधपुर में 21 से 25 फरवरी, तो अभी दो दिन हो गए चल रहे हैं, 21 से 25 फरवरी 2022 तक ईस्टर्न ब्रिज चतुर्थ नामक एक द्विपक्षीय वायु अभ्यास का आयोजन किया गया है। तो अब यह अभ्यास का आयोजन चल रहा है, कब तक चलेगा? 25 फरवरी तक ये चलेगा। अब ओमान की राजधानी क्या है? मस्कट। ओमान की मुद्रा क्या है? ओमानी रियाल। क्या है? ओमानी रियाल। और ओमान की राजधानी है मस्कट। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में भारत की सबसे भरोसेमंद सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी का पुरस्कार किस कंपनी को मिला है? कि भारत की सबसे भरोसेमंद सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी कौन सी है जिनको इस जो क्या है सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिल चुका है, वो है कोल इंडिया। कौन सी है? कोल इंडिया सर्वश्रेष्ठ चुनी गई है। मुख्य तथ्य देखो, भारत सरकार की महारत्न कंपनी कोल इंडिया लिमिटेड को भारत की सबसे भरोसेमंद सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी के पुरस्कार से नवाजा गया है। और कोल इंडिया को यह सम्मान कोलकाता में उद्योग मंडल एसोचेम द्वारा आयोजित energy meet and excellence award समारोह में मिला है। और कोल इंडिया के चेयरमैन कौन है? श्री प्रमोद अग्रवाल। कौन है? कोल इंडिया के चेयरमैन श्री प्रमोद अग्रवाल हैं। और सबसे भरोसेमंद सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी चुनी गई है कोल इंडिया। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस राज्य में अड़तालीसवां खजुराहो नृत्य महोत्सव शुरू हुआ है? हाल ही में किस राज्य में अड़तालीसवां खजुराहो नृत्य महोत्सव शुरू हुआ है? ये हुआ है एमपी यानी कि मध्य प्रदेश में। कहाँ पे शुरू हुआ है? एमपी मध्य प्रदेश में अड़तालीसवां खजुराहो महोत्सव शुरू हुआ है। मुख्य तथ्य देखो, मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है? मंगू भाई सिंह पटेल ने आज़ादी का अमृत महोत्सव के अवसर पर विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खजुराहो में अड़तालीसवें खजुराहो नृत्य महोत्सव 2022 का उद्घाटन किया है। और ये कब तक चलेगा? ये चलेगा 26 फरवरी तक। कब तक चलेगा? 26 फरवरी तक इसका आयोजन होगा। और खजुराहो नृत्य महोत्सव की शुरुआत कब हुई? तो ये हुई थी 1975 में, मंदिर परिसर से हुई थी। कब है? 1975 से इसकी शुरुआत हुई। तो अभी मध्य प्रदेश में इसका आयोजन हो रहा है, 26 फरवरी तक ये चलेगा। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में स्वतंत्रता सेनानी और गांधीवादी सामाजिक कार्यकर्ता कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो चुका है? तो ये क्यों लेके आए हम? क्योंकि अभी इनको पद्मश्री 2022 में सम्मानित किया गया है। तो स्वतंत्रता सेनानी और गांधीवादी सामाजिक कार्यकर्ता थी कौन थी? शकुंतला चौधरी। कौन थी? शकुंतला चौधरी थी, वो सामाजिक कार्यकर्ता थी और इनका निधन हाल ही में अब हो चुका है। मुख्य तथ्य देखो, प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी और गांधीवादी सामाजिक कार्यकर्ता शकुंतला चौधरी का निधन हो चुका है और वह लोकप्रिय रूप से शकुंतला बाई देव के नाम से जानी जाती थी। किससे? शकुंतला बाई देव के नाम से जानी जाती। उन्हें भारत सरकार द्वारा 2022 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित है किया गया है। तो अभी 26 जनवरी जो गणतंत्र दिवस हुए उससे क्या है, उसकी पूर्व संध्या पर है अब की बार पद्मश्री, पद्म विभूषण, पद्म भूषण की जो है घोषणा हुई थी, तो इनको भी पद्म श्री पुरस्कार से सम्मानित है किया गया है। किनको? शकुंतला चौधरी को। अब पिछले वीडियो का क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस शहर में जल टैक्सी सेवा को हरी झंडी दिखाई गई है? तो ये दिखाई गई है मुंबई में। कहाँ पे? मुंबई शहर में जल टैक्सी सेवा को शुरू किया गया है। तो सभी विद्यार्थियों का आंसर सही था, सभी विद्यार्थियों को हार्दिक शुभकामनाएं। अब देखो क्वेश्चन फॉर यू कल के लिए, हाल ही में बीजिंग विंटर ओलंपिक में किस देश ने आइस हॉकी का खिताब जीता है? इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कनाडा, फिनलैंड, फिलीपींस या ब्राजील। कि बीजिंग विंटर ओलंपिक में किस देश ने आइस हॉकी का खिताब जीता है? तो इस खेल के साथ ही क्या है, अभी मैंने आज बताया कि विंटर ओलंपिक खेलों का भी समापन भी हो चुका है, तो इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अब देखो हमारी येस्टरडे डोज क्या थी। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को कब पराजित किया? तो वो किया था 305 ईस्वी पूर्व। कब किया? चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को कब पराजित किया? 305 ईस्वी पूर्व। सांची का स्तूप किसने बनवाया? तो वो बनाया था अशोक ने। किसने बनवाया? अशोक ने बनवाया था सांची का स्तूप।
अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? वो था जेम्स प्रिंसेप। कौन था? जेम्स प्रिंसेप। तो अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला ये अंग्रेज था। मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? गुड पुरुष। क्या कहा जाता था? गुड पुरुष मौर्य काल में गुप्तचरों को कहा जाता था। किसके शासनकाल में डायमेक्स भारत आया था? तो वो आया था बिंदुसार के शासनकाल में। किसके शासनकाल में आया? बिंदुसार के शासनकाल में आया था। तो ये बड़े ही पांच क्वेश्चन बड़े ही शानदार थे, एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो जिन विद्यार्थियों ने बड़े शानदार जवाब दिए हैं उन सभी विद्यार्थियों को हार्दिक शुभकामनाएं। अब देखो आगे नेक्स्ट डोज क्या है कि कम वंश का संस्थापक कौन था? कम वंश का संस्थापक कौन था? भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाई? मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य कौन सा था? शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? और सातवाहन वंश का संस्थापक कौन था? इन पांचों के जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। जो भी मैं पीछे क्वेश्चन लेके आता हूं वो सभी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। साथ साथ में आपको जो इंडिया हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, तो साथ साथ मैं आपको लेके चलूँगा। आने वाला एग्जाम साथ साथ एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो साथ साथ आपकी तैयारी भी इसके साथ साथ हो जाएगी। तो जिन विद्यार्थियों ने ये जवाब देते हैं उन सभी विद्यार्थियों को बड़े ही शानदार तैयारी है, तो उन विद्यार्थियों को हार्दिक शुभकामनाएं। और जाते जाते आप वीडियो को लाइक शेयर कर देना। और कल आपको पता ही है कि जो पटवार का एग्जाम उसकी कट ऑफ भी जारी हो चुकी है, अंक भी जारी कर दिए हैं, तो आप S S O I D पर जाकर आप इसके अंक, पटवार के अंक देख सकते हो। तो साथ साथ हम जो भी छोटे छोटे आते हैं कोई नोटिफिकेशन तो आपको वीडियो उसका भी हम उपलब्ध करवा देते हैं। तो जाते जाते आप वीडियो को लाइक शेयर कर देना। और शाम को हमारी क्विज मिलती है नौ बजे, और डेली आपको हमारी डेली सात बजकर पंद्रह मिनट पर लाइव क्लास है मिलती है। तो धन्यवाद दोस्तों, Jai Hind Jai Bharat, राधे कृष्णा।